Toy association of India के Vice President राजीव बत्रा हमारे साथ मौजूद हैं, बात करते हैं। Sir, toy association of India क्यों बनी, कैसे बनी और किस लिए बनी?
देखिए, toy association of India इसका जो जेनेसिस है, बेसिकली भारतवर्ष में खिलौना जगत का प्रमोशन के लिए है। शुरू से जुड़ी हुई है कंसेप्ट कंसेप्चुअल स्टेज से और इंडिया की नंबर वन एसोसिएशंस में आती है खिलौना जगत में। इसका मकसद ये है कि जो हिंदुस्तानी कारोबारी हैं, इस ट्रेड में इन्वॉल्व हैं, उनका वेलफेयर, उनका प्रमोशन और खिलौना उद्योग को ऊपर तक ले जाएं। जो जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि देश में खिलौना उद्योग सफल हो, जो इम्पोर्ट होता था खिलौना उसकी जगह अब एक्सपोर्ट पे आए। इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन पहला मकसद था, सेकंड हमारा मकसद है एक्सपोर्ट। देश के देश का जो खिलौना है, अगर ग्लोबल जगत में क्वालिटी और अपनी पहचान के रूप में भारतीय खिलौने के रूप में उभरेगा, तभी हमारी सक्सेस होगी। वो समय कब आएगा वो देखना है, अब शुरू हो चुका है। वैसे
toy biz, क्योंकि पंद्रह पंद्रहवा संस्करण है, toy biz भी कभी जहन में आएगा कि हमने एसोसिएशन तो बना ली, अब एक इसको प्लेटफॉर्म कहाँ किया जाए, कहाँ दिखाया जाए, कैसे दिखाया जाए, तो toy biz का कैसे आपका जहन में आया कि एक इस तरह का कार्यक्रम भी डिज़ाइन करना चाहिए?
देखिए, कुछ साल पहले, I think ये पंद्रहवीं एग्जीबिशन है, तो कुछ समय पहले नाइन्टी एट में या नाइन्टी नाइन में, या मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं है, बट ये इसका आइडिया सोचा गया कि एग्जीबिशन एक ऐसा माध्यम है जिससे देश भर का व्यापारी एक जगह आ जाता है और वो सब चीज़ें मैन्युफैक्चरर्स वहाँ पे अवेलेबल होते हैं, ब्रांड्स वहाँ पे अवेलेबल होती हैं और दुनिया भर का बायर, तो दोनों के लिए एक विन विन सिचुएशन हो जाती है। नए जो उद्योग हैं, जो स्टार्टअप्स आए हैं या इवन पुराने उद्योग हैं, उनको नए व्यापारी मिलते हैं और जो नया व्यापारी है उसको पूरी रेंज मिलती है ब्रांड्स की, कंपनीज की, एक छत के नीचे। तो ये बहुत सक्सेसफुल हुआ हमारा जो कॉन्सेप्ट जो हमने सोचा था, और हमारा इसका इसका आपको सफलता इस प्रकार पता चलती है कि जैसे ही ओपनिंग हमने करी, हमारा एक दो घंटे के अंदर सब एरिया जा चुका था। इतनी एक्साइटमेंट है लोगों को, इसके लिए लोग कई पूरा साल प्लानिंग करते हैं, नए प्रोडक्ट्स लेके आते हैं और उनका आइडिया होता है कि इसको हम जुलाई में एग्जीबिशन में हम लॉन्च करेंगे, प्रमोट करेंगे, ब्रांड बिल्डअप करेंगे।
एग्जीबिशन में भी प्रमोट करें।
तो काफ़ी इसके पीछे लोग अपना इन्वेस्टमेंट्स भी रूट करते हैं।
बिल्कुल, जब शुरू किया होगा आपने toy biz, क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठानवे या निन्यानवे की आप लगभग बात बता रहे हैं, तब से लेकर आज, क्योंकि 2024 आ गया है, कितना बदलाव आया है एग्जीबिशन करने के तरीके में भी और लोगों के माइंडसेट में भी?
देखिए, बहुत ज़बरदस्त बदलाव आ गया। अगर मैं पीछे की हिस्ट्री में देखूं तो जैसे कि कुछ देर पहले एक प्रवक्ता ने हमारे बताया था कि अट्ठानवे के बाद क्या हुआ था, जब पहला टॉय क्लस्टर बना था तो उसके बाद हमारा जो फोकस था गवर्नमेंट का, यहाँ पे इंपोर्ट बहुत ज़्यादा शुरू हो गया था। उससे हमारे लोकल खिलौना जगत ने काफ़ी सफ़र किया। परंतु 2020 में या 16 में जब भी एक क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर आया था, उस क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर ने गवर्नमेंट की मंशा ने पूरा पटल जो है वो चेंज करके रख दिया हिंदुस्तानी खिलौना टॉय इंडस्ट्री का। क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर से ये हुआ, बीआईएस लगने से, कि इंडियन इंस्पेक्टर्स जाएंगे फैक्ट्रीज़ में। तो हमारा जो सबसे बड़ी थ्रेट थी, जिन जो कंट्रीज़ डंप कर रही थी चीप खिलौना यहाँ पे हल्की क्वालिटी का, तो उन लोगों के यहाँ से हमारा निर्यात बंद हो गया। अब बोझ आया हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स के ऊपर कि वो उसको पूरा करें और उसी क्वालिटी को ऊपर उठाएं। तो मुझे खुशी है कि काफ़ी इंडियन मैन्युफैक्चरर्स ने इस इस चीज़ पे अपना वो निभाया और आज की रेट में आ, हम एक बहुत सुदृढ़ खिलौना इंडस्ट्री के रूप में उभर रहे हैं। वॉल्यूम ऑफ ग्रोथ से भी पता चलता है, एक्साइटमेंट से भी पता चलता है, और जो क्वालिटी अब खिलौनों की आ रही है इसमें हम, आप देख लीजिएगा, please mark my words, in a few years we are going to be global.
बिल्कुल, अ, क्योंकि बहुत तरह के मैन्युफैक्चरर्स होते हैं मार्केट के अंदर, बहुत छोटे स्तर के भी हैं और बहुत बड़े जिनका खुद का नाम भी है और वो बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं। जो छोटे स्तर पर काम कर रहे हैं उनको कैसे toy association of india आगे बढ़ाने का काम करता है, कैसे उन्हें उंगली पकड़ाकर इंटरनेशनल लेवल पर ले जाने का काम कर रहा है?
देखिए, जो कई क्लस्टर्स हैं इसमें काफ़ी लेबर ओरिएंटेड जॉब भी है, तो हम उनको प्रमोट करते हैं कि छोटा जगत जो है आ, उनको बड़ा प्लेटफॉर्म देने की कोशिश करें through the local manufacturers who are very well placed to demonstrate their products, get uh, into uh, alliances, है ना, कॉमन टूल रूम उनको सुविधा प्रोवाइड करें ताकि वो अच्छे जगत पे आएँ और उनका हम जो आगे बायर्स हैं उन तक तो उनको पहुंचाए। और ये एग्ज़िबिशन बहुत बड़ा माध्यम है ये चीज़ लाने का। चालीस देशों से यहाँ लोग आ रहे हैं, पूरे हिंदुस्तान के खिलौना जगत के टॉप सीईओज वो यहाँ पे होने वाले हैं।
बिल्कुल।
गवर्नमेंट का पूरा फोकस है।
देखिए, एक्साइटमेंट तो बहुत होगी लेकिन प्रेशर भी बहुत होगा काम का, तो चलते चलते जान लेते हैं कि एक्साइटमेंट कितनी है और प्रेशर कितना है।
देखिए, सिचुएशन ऐसी होती है, देखिए एक्साइटमेंट तो हमेशा रहती है और प्रेशर हमेशा रहता है। कुछ समय बाद ऐसा लगता है कि अगर दोनों में से भी एक चीज़ मिसिंग है तो मज़ा नहीं आ रहा। So pressure leads to excitement, excitement leads to pressure. It's a vicious cycle.
अब सर हम आपको बहुत बहुत बधाई देते हैं कि आपका जो एग्जीबिशन है सक्सेसफुल रहे। ये थे राजीव बत्रा जी, Vice President थे toy association of india के। ऐसे तमाम लोगों से और एसोसिएशन के लोगों से हम आपको लगातार मिलाते रहेंगे। बने रहिए Quick News के साथ। नमस्कार।